एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में जहां प्रकृति की सुंदरता ने हर कोने को अपनी ओर खींच लिया था। इस गांव में एक छोटा सा बच्चा था जिसका नाम Neel था। Neel का सपना था कि वह एक जादुई दुनिया में खोजे और उसकी खुशियों को अनदेखा करे। एक दिन Neel ने अपने गांव के पास एक पुराने जंगल में चलने का निर्णय किया। वह जंगल में गहरे अंधेरे के बीच चलते हुए एक पुराने मंदिर के पास पहुंचा। मंदिर के दरवाजे पर एक रहस्यमय पूर्णिमा के चांद की छाया थी। Neel ने दरवाजे को खोला और मंदिर के अंदर चला गया। वहां पर उसने एक रहस्यमय और भव्य राजा की प्रतिमा देखी। राजा की प्रतिमा ने Neel को एक जादुई दिव्य चाबी के पास ले गया। Neel ने वह चाबी ले ली और वापस अपने गांव की ओर चला। वह चाबी से एक पुरानी कठिनाई से भरी दरवाजे को खोलने में कामयाब हुआ। दरवाजे के पार वह एक राजमहल में पहुंचा जो कि उसके सपनों की तस्वीर थी। राजमहल के अंदर Neel ने एक बड़ी सुंदर बागियों को देखा जिनमें रंग बिरंगे पुष्प, जादुई पेड़ पौधे और प्राकृतिक सौंदर्य था। उसने यहाँ अपनी सभी खुशियों को पाया और अपने जीवन की सबसे महत्वपूर्ण यात्रा पूरी की।